डॉक्टर, supplements की बात कही है तो खान पान को लेकर क्या चीज़ें हमें दिनचर्या में शामिल करनी चाहिए? क्योंकि आमतौर पर हम देखते हैं लोग दूध, पनीर इस तरह की चीज़ें खाते हैं, लेकिन उनको खाने का भी क्या सही तरीका मालूम है लोगों को?
नहीं, नहीं है। आमतौर से you know मानव जात एक ही प्राणी ऐसा है दुनिया में कि जो खाने को कुक करता है, बाकी कोई प्राणी कुक करके नहीं खाता है।
हम्म।
मतलब we have a habit of destroying nutritious value of every food before we eat. और हर चीज़ में हमको मसाला भी चाहिए। अभी आपको मसाला भी चाहिए, आपको हर चीज़ कुक करना है, तो then it has only calorific value, nutritional value काफ़ी हद तक डिस्ट्रॉय हो जाती है। तो जितना भी आप अनकुक्ड फूड खा सको, सलाद सलाद है, फ्रूट्स है, मिल्क है, मतलब आप जितना भी अनकुक्ड फूड खाते हो तो वो हजम भी ठीक से होता है।
हम्म। और डॉक्टर, जब हमने देखा है कि जब लोगों को घुटने का दर्द होता है, ज़्यादातर लोग कई तरह के ऑयल का इस्तेमाल करते हैं और चलना फिरना बहुत कम कर देते हैं, दिनचर्या के जो काम है वो भी बहुत कम कर देते हैं। क्या ये करना ठीक है?
शरीर में एक्टिविटी अगर नहीं होती है तो शरीर लंबे टाइम तक ठीक से नहीं चलता है। फिजिकली एक्टिव बिल्कुल रहना पड़ता है। अगर एक्टिव नहीं रहते हैं तो वो ओबेसिटी भी करता है और जॉइंट के सिवा हार्ट से लेके हर ऑर्गन पे उसकी इफेक्ट आती है, इवन कॉन्स्टिपेशन भी हो जाता है।
हम्म हम्म।
अगर एक्टिविटी आपकी सही है तो आपका माइंड भी सही चलेगा, शरीर भी सही चलेगा।
ठीक है। और हम्म जी जी ji हाँ, आ, मैं यही कह रही थी कि कई तरह के ऑयल का इस्तेमाल करते हैं।
दूसरा, what was the second question? ऑयल में ऑयल के लिए मेरा बहुत स्पष्ट मानना है कि हर टाइप का ऑयल ठीक है, as long as you are using it in सही मात्रा। आप अगर ज़्यादा ही खाएंगे तो कोई भी ऑयल ख़राब है, अगर समझ के खाते हैं तो कोई ऑयल ख़राब नहीं है।
हम्म।
बट सबसे इम्पोर्टेंट है कि हम लोग चीज़ को फ्राई करके कुक करके खाते हैं। Whenever we cook in the oil it is converted into a trans fat. अगर हम कोई भी चीज़ में कच्चा तेल डाल के खाएं तो वो बहुत ही हेल्दी है। अगर तेल खाना है तो कोई भी चीज़ में ऊपर से तेल डाल के खाओ तो वो बहुत ही हेल्दी है।
हम्म।